दोस्तों यूपी टेट का पेपर आपका ख़त्म हो चुका है और ऐसे में अब आप सभी प्रशिक्षकों की, सभी अभ्यर्थियों की निगाहें है सुपर टेट की परीक्षा पर। यहाँ पर शिक्षक भर्ती प्राइमरी सुपर टेट की ऑलरेडी हम तैयारी शुरू करवा चुके हैं। ये है आपका विज्ञान SuperTET Science. हम आपको बता दें अब तक हम 21 Videos, आपके 21 Videos में आपके सिलेबस का लगभग 90% कंप्लीट करवा चुके हैं। ये जो साइंस आपका सब्जेक्ट है ये 10 मार्क्स में आपका पूछा जाता है। कितने नंबर में? <clears throat> 10 number में आपका पूछा जाता है अगर हम शिक्षक भर्ती की बात करते हैं। यहाँ पर जल्द ही, मतलब आज ही, आज के आज ही हम आपको बता देंगे क्लासेस की टाइमिंग्स। फिलहाल के लिए ये आपका ट्वेंटी सेकेंड नंबर का वीडियो है। अगर हम विज्ञान की बात करते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी विज्ञान के प्रीवियस Videos की, जहां से आप चीज़ों को कंप्लीट कर सकते हैं। जब तक आप अपने थ्योरी वाली चीज़ों को कंप्लीट नहीं करेंगे तब तक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पर जाने का कोई मतलब नहीं है। सिलेबस अथाह है, बहुत कुछ है आपके सिलेबस में, अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए। भर्ती तो आपकी अब आएगी ही आएगी क्योंकि टेट की परीक्षा हो चुकी है। यहाँ पर आप अलग से भी SuperTET Science नाम की प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, अलग-अलग मैंने बनाया हुआ है प्लेलिस्ट, UPPRT 2021 भी है और शिक्षक भर्ती के नाम से भी है और सब्जेक्ट के हिसाब से भी प्लेलिस्ट बनी हुई है। अगर मैं ट्वेंटी फर्स्ट वीडियो जो हमने, जिसमें हमने आपसे बात की थी रोगों के बारे में, कौन से आपके संचरणीय रोग होते हैं, कौन से असंचरणीय रोग होते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका था। आज यहाँ पर जो हम पढ़ने वाले हैं वो हम चलेंगे आपके केमिस्ट्री वाले पोर्शन की तरफ, रसायन विज्ञान की तरफ। ये सारी चीज़ें, टीकाकरण, वैक्सीनेशन क्या होता है, विभिन्न प्रकार के रोगों के बारे में अगर हम बात करें, ये सारी चीज़ें हम बात कर चुके हैं। आज हम यहाँ पर बात करेंगे पीरियोडिक टेबल यानी आवर्त सारणी को लेकर के। हम आपको बता दें, आपको अगर हम पीरियोडिक टेबल की बात करते हैं तो वन टू थर्टी, एक से लेकर के तीस तक के, ध्यान दीजिए एक से लेकर के तीस तक के जो भी आपके आवर्त सारणी में तत्व हैं उन्हें आपको याद करना है, ठीक है। उनके सिंबल क्या है, नाम क्या है उनके, साथ में एटॉमिक मास, उनका परमाणु क्रमांक। सबसे पहले यहाँ पर एटॉमिक नंबर, यहाँ पर जो चीज़ इन्होंने मेंशन की हुई है ये है आपका एटॉमिक नंबर, ठीक है जी। उसके बाद इन्होंने उसका सिंबल के बारे में बोला हुआ है, उसका नाम क्या है, और फिर एटॉमिक मास को लेकर के बात करें। इसे अगर हम हिंदी में कहें तो एटॉमिक नंबर मतलब परमाणु क्रमांक होता है, सिंबल मतलब संकेत क्या है, उसका नाम क्या है, और एटॉमिक मास का मतलब होता है उसका परमाणु भार की अगर हम बात करें तो वो कितना निकल के आएगा। तो एक से तीस तक आपको याद करना ही करना है, उतना ही मैंने यहाँ पर भी लिखा हुआ है। तो सबसे पहले फर्स्ट नंबर में जो है वो हाइड्रोजन आता है। ये आपकी जुबान पे रटा होना चाहिए, वन टू थर्टी रटा होना चाहिए, इतना याद रखिएगा। तो पहला है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन की अगर हम बात करें सिंबल को लेकर के तो उसे हम एच प्रकार से रिप्रेजेंट कर देते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर बहुत अच्छे से दिख रहा होगा। वहीं अगर हम हीलियम की बात करते हैं, अच्छा यहाँ पर एटॉमिक मास को भी आप जानते चलिए, इसका एटॉमिक नंबर एक होता है। दूसरा हीलियम है आपका, हीलियम को लेकर के बात करें तो एच कैपिटल है, ई स्मॉल है, ओके। लिथियम में एल कैपिटल है, आई स्मॉल में दिया हुआ है। यहाँ पर बी कैपिटल है, ई स्मॉल है, इसके इसको हम बेरिलियम बोलते हैं।
यहाँ पर ये बोरॉन है, कैपिटल बी बोरॉन। एक बात बहुत अच्छे से याद रखिएगा, अगर आप ये सोच रहे हैं कि अगर कहीं हीलियम लिखा हुआ है और आपने कैपिटल एच कैपिटल ई लिख दिया तो वो गलत है, आपने स्मॉल आपने कैपिटल ई स्मॉल एच लिख दिया वो गलत है, ठीक है। तो इन चीज़ों का आप बेहद ध्यान रखिएगा, जैसे चीज़ें रिप्रेजेंट की जाती हैं उनको वैसे ही आपको दर्शाना है, ठीक है। आप समझ रहे हैं इस चीज़ को। फिर हम बात करते हैं यहाँ पर, जैसे आप बात करते हैं ना कि नो पार्किंग वगैरह, तो पी करके ऐसे क्रॉस बना हुआ होता है, तो ये सिंबल है, ये नहीं बदलेगा आपका, आप समझ रहे हैं इस चीज़ को। फिर आगे चलते हैं, यहाँ पर बोरान हो गया, फिर कार्बन छः नंबर में है, कार्बन का जो आपका एटॉमिक मास है वो twelve point zero one one करके लिखा हुआ है। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब हम बात करते हैं परमाणु क्रमांक से परमाणु भार के संबंध को लेकर के, तो आपको जो परमाणु भार है लगभग दोगुना या दोगुने से थोड़ा ज़्यादा आपको देखने को मिल सकता है परमाणु भार, लेकिन ज़रूरी नहीं है, ठीक है। मैंने क्या बोला, लगभग दोगुना या दोगुने से ज़्यादा। लेकिन अगर हम हाइड्रोजन की बात करते हैं तो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर एक है, परमाणु क्रमांक उसका एक है, मतलब अगर क्रमांक आवर्त सारणी, अब यहाँ पर अगर इसमें कंफ्यूज हैं आप कि आवर्त सारणी को ही हम नहीं समझ में आया कि आवर्त सारणी क्या है, तो हम आपको बता दें कि आप देखिएगा इस पृथ्वी पर, इस ब्रह्मांड में कई सारे तत्व पाए जाते हैं। तत्व का रासायनिक गुण क्या होता है, तत्व का भौतिक गुण क्या होता है, उसके हिसाब से उन्हें हम कैटेगराइज कर देते हैं। जैसे आप एक क्लास के एक क्लास को लेकर के आप बात करो तो आप क्लास में मतभेद नहीं, आप क्लास में कोई भी भेदभाव नहीं करते हो, ठीक है। सभी को एक समान एक सम एक जगह बैठा करके पढ़ाते हो, समावेशी शिक्षा का कॉन्सेप्ट यही है। लेकिन शिक्षक को ये पता होता है कि ये बच्चा कमज़ोर है, ये थोड़ा सा तेज़ है, ये मध्यम है या मध्यम प्रकार का बालक है, ये चीज़ तो वो जानता है। इसी तरीके से तत्वों को भी हम एक सारणी तैयार करते हैं और उनके भौतिक और रासायनिक गुणों के हिसाब से उन्हें हम कैटेगराइज करते जाते हैं कि भाई यहाँ पर ये तत्व आएंगे, इनको हम यहाँ पर रख दिए, ये यहाँ चले जाएंगे, ये यहाँ चले जाएंगे, आप समझ रहे हैं। और इन्हीं के क्रमांक को कि एक नंबर पर पहला तत्व कौन सा होगा, दूसरे पर कौन सा होगा, तीसरे पर कौन सा होगा, उसी के हिसाब से वन टू थर्टी तक हमें यहाँ पर पढ़ना है आपके सिलेबस के हिसाब से। ओके, तो ये चीज़ है। उम्मीद करते हैं कि ये आवर्त सारणी का क्या मतलब है आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। हम एम सी क्यूज़ करवाएंगे तो वो लाइव एम सी क्यूज़ होंगे, उस समय आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। यहाँ फ़िलहाल के लिए आपका सिलेबस हम कंप्लीट अभी करवा रहे हैं। तो बोरॉन हो गया, कार्बन, नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन की बात की जाए आठ नंबर में आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अगर हम आठ नंबर ऑक्सीजन की बात करते हैं तो इसका आपका जो है परमाणु भार यहाँ से देखने को मिल रहा होगा, ये आपका फ्लोरीन होता है। फ्लोरीन आप देखिए नौ, नौ का नौ दूनी अठारह, उससे थोड़ा सा ज़्यादा आपका परमाणु भार जो फ्लोरीन का है वो देखने को मिलेगा। ये आपका जो लिखा हुआ है ये नियॉन लिखा हुआ है, कैपिटल एन और स्मॉल ई लिखा हुआ है। फिर उसके बाद सोडियम है, मैग्नीशियम है, एल्यूमिनियम है, ठीक है। ये आपकी जुबान पर रटे होने चाहिए कि hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, आप समझ रहे हैं, नियॉन, सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम। उसके बाद हम यहाँ पर आगे चलेंगे, सिलिकॉन हो गया, फॉस्फोरस हो गया। इसीलिए मैंने सिंबल के साथ में वो सिंबल क्या है उसका नाम लिख दिया है, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। अब पी लिख दिया, पी फॉर हो सकता है कोनो पोटेशियम बोल दे, तो पोटेशियम को के से रिप्रेजेंट कर देते हैं, ये बात याद रखिएगा। ये आपका पी जो है वो फास्फोरस को बताएगा, ये आपका सल्फर को बताएगा, ये क्लोरीन है, ऑर्गन हो गया। यहाँ पर देखिए के फॉर पोटेशियम लिखा हुआ है और इसका परमाणु क्रमांक जो है वो क्या है, उन्नीस है। यहाँ पर सोडियम का, माफ़ी चाहेंगे, कैल्शियम का ट्वेंटी हो गया, स्कैंडियम, स्कैंडियम, फिर वेनाडियम, अब थोड़ा सा आगे चलते हैं, फिर क्रोमियम, फिर मैग्नीज, देखिएगा टाइटेनियम, माफ़ी चाहेंगे एक बीच में रह गया है, स्कैंडियम के बाद टाइटेनियम, टाइटेनियम के बाद आपका वेनाडियम, फिर क्रोमियम, फिर मैग्नीज, फिर आयरन होता है 26, यहाँ पर ध्यान रखिएगा एम एन फॉर मैग्नीज जो यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, जो बीच में स्पेस यहाँ पर छूट गई है, यहाँ पर आप लिख लीजिए कि एम एन फॉर मैग्नीज होता है। ओके, फिर यहाँ पर हम और आगे चलेंगे, इसमें इन्होंने आयरन के बारे में बता दिया है, cobalt, C O, C capital है, ओ स्मॉल में है, निकेल को हम एन आई करके लिखते हैं, फिर कॉपर हो गया, फिर जिंक हो गया। इन सभी में निकल, कॉपर, जिंक, पहला लेटर जो है वो आपका कैपिटल है, दूसरा जो अल्फ़ाबेट है आपका वो स्मॉल लेटर्स में लिखा गया है। तो ये बात होती है जब हम बात करते हैं आपके थर्टी तक परमाणु क्रमांक, उनके संकेत को लेकर के, उनके परमाणु भार को लेकर के। सबसे पहला उद्देश्य आपका आज का यही होना चाहिए। मैं कल एक वीडियो में बताया था कि निरंतरता, धैर्य रखना, आपके खुद के नोट्स तैयार करना, समझ रहे हैं, खुद पर विश्वास रखना, ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं पढ़ाई से भी ज़्यादा। आप जब इन चीज़ों को अपने आप में शामिल करेंगे फिर आप पढ़ने के लिए बैठिए। तो यहाँ पर आज के आज हमारा उद्देश्य ये होना चाहिए कि जितने भी थर्टी आपके ये तत्व दिए हुए हैं इनको हम ऐसे में रट डालें। मैं आपको बता दूं, एटॉमिक मास को रटने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, आप नियर अबाउट याद कर सकते हो। जैसे अगर हाइड्रोजन का four point zero zero two six zero लिखा हुआ है यहाँ पे, तो आप फोर याद कर लीजिए, ठीक है। एटॉमिक मास को रटने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो मेन चीज़ है वो है आपका, जब हम बात करते हैं संकेत, परमाणु क्रमांक के किस नंबर पर कौन सा तत्व आएगा, वो सबसे मुख्य चीज़ है। यहाँ पर बात आती है जब हम बात करते हैं आवर्त सारणी, तो एक आधुनिक आवर्त नियम, एक आधुनिक आवर्त सारणी दी गई, एक मेंडलीफ की आवर्त सारणी दी गई। इस पर हम काफ़ी कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करवाएंगे तो आपको बहुत अच्छे से चीज़ें समझ में आएगी। तो मेंडलीफ की आवर्त सारणी में अगर हम बात करें तो फर्स्ट पॉइंट इन्होंने बोला हुआ है कि उस समय तक ज्ञात तिरसठ तत्वों को बढ़ते परमाणु द्रव्यमानों के आधार पर व्यवस्थित किया गया था। और जब हम आधुनिक आवर्त की बात करते हैं तो कुल 118 तत्वों को बढ़ते परमाणु क्रमांक के आधार पर व्यवस्थित किया गया था। अब देखिए क्या है इसमें, देखो जी, जब मेंडलीफ की बात करते हैं, ये वैज्ञानिक है आपके, आप यूं समझ लो वैज्ञानिक थे, तो मेंडलीफ की अगर बात की जाए तो उस समय कितने तत्व थे, 63। और इन्होंने जो आवर्त सारणी बनाई थी उसमें जो आधार लिया था वो परमाणु द्रव्यमान को लिया था। द्रव्यमान मतलब समझते हैं दोस्त, कुछ इस तरीके से समझिए, ये आपका कोई तत्व है एक्स, ये है ए, ये है वाई, ठीक है। क्या है तो ए एक एलिमेंट है, ए क्या है, एक एलिमेंट हो गया, ओके। एक्स क्या है उसका, परमाणु क्रमांक हो गया जिसे हम एटॉमिक नंबर बोलते हैं। और एक ही खोपड़ी पे कौन बैठा हुआ है? वाई बैठा है कि नहीं? तो ये भार है कि नहीं है? भार कहाँ होता है? सर पे ही होता है। जैसे आपके सर पे भार है ये कि हमें बहुत ही अच्छी तरीके से सुपर टेट की चीज़ों को कंप्लीट करना है, पढ़ना है। तो एक ही खोपड़ी पे वाई बैठा हुआ है, बिल्कुल बैठा हुआ है। और अगर हम यहाँ से बात करें कि परमाणु भार जो खोपड़ी पे बैठा हुआ है, इसी को हम परमाणु भार या द्रव्यमान संख्या कह देते हैं। समझ में आया? इसी को हम परमाणु द्रव्यमान बोल दो, इसी को द्रव्यमान संख्या बोल दो, परमाणु भार बोल दो, वही सारी चीज़ें हैं। तो ये परमाणु भार हो गया, एटॉमिक मास, ये आपका एटॉमिक नंबर हो गया, और ए क्या है? एक एलिमेंट है। तो अब हम आपको बता दें, जब मेंडलीफ की बात होती है तो उन्होंने इसके आधार पर, इन्होंने परमाणु द्रव्यमान के आधार पर कैटेगराइज किया था, लेकिन बाद में क्या हुआ, और तत्वों की खोज हो गई, तो बाद में 118 तत्व हो गए, तो उन्हें हमने जब कैटेगराइज किया तो परमाणु क्रमांक के आधार पर कैटेगराइज किया, मतलब one two three four five के आधार पर कैटेगराइज किया। तो उम्मीद करते हैं जो पहला पॉइंट है दोनों में अंतर, वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। कहते हैं अगर हम मेंडलीफ की आवर्त सारणी की बात करते हैं तो आठ ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर मतलब खड़े खड़े खंभे स्तंभ थे जिन्हें हम वर्ग कहते थे। ये आपको याद रखना है, आपके डीएलएड बीटीसी में भी ऐसे ही सवाल पूछे जाते थे। जो आपका ये जो भी कोर्स है ना, कल मैं सिलेबस में बताया हुआ हूँ कि इसका जो लेवल है वो आपका डीएलएड स्तर का है। हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत का स्तर जो है वो ट्वेल्थ तक आपको देखने को मिलेगा, एसएसटी, ठीक है। हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत और पर्यावरण अध्ययन तथा एसएसटी, इसका जो लेवल है वो ट्वेल्थ तक बताया हुआ है। लेकिन बाकी सब्जेक्ट का डीएलएड स्तर तक बाकायदा सिलेबस में ये चीज़ मेंशन्ड है। सिलेबस हम आपको भेज देंगे आज ही, टेलीग्राम चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी से जुड़े रहिए, वहाँ पर मैं भेज दूंगा। तो इस आवर्त सारणी में आठ ऊर्ध्वाधर स्तंभ है जिसे वर्ग कहते हैं, और जबकि हम आधुनिक की बात करते हैं तो अट्ठारह ऊर्ध्वाधर स्तंभ और सात आवर्त हमें मिलेंगे, ठीक है। ये चीज़ें सीधे सीधे पूछ ली जाती हैं, कितने आवर्त हैं, कितने स्तंभ हैं। तत्वों के समस्थानिकों को सारणी में स्थान नहीं मिल सका। अब ये समस्थानिक क्या होते हैं, आइसोटोप्स की जब बात करते हैं तो ये हम बात करेंगे बाद में। तत्वों के समस्थानिकों को आवर्त सारणी में उचित स्थान, क्योंकि उनके परमाणु क्रमांक एक समान होते हैं। ध्यान रखिए, जब हम समस्थानिकों की बात करते हैं तो समस्थानिक ऐसे तत्व होते हैं जिनके परमाणु क्रमांक तो समान होंगे लेकिन द्रव्यमान संख्याएं उनकी अलग अलग होती हैं। जैसे अगर हम हाइड्रोजन को लेकर के बात करें तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक हैं। एक जब हम बात करते हैं हाइड्रोजन वाली चीज़ वन एच वन, फिर उसके बाद ड्यूटीरियम होता है वन एच टू, और उसके बाद ट्राइटियम होता है वन एच थ्री। आप देखिएगा, मैं आपको बता चुका हूं कि परमाणु क्रमांक क्या होता है, परमाणु भार क्या होता है। तो यहाँ पर क्रमांक में देखिए सभी में वन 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 करके लिखा हुआ है, लेकिन अगर मैं परमाणु भार की बात करूँ तो यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर थ्री है। यही होते हैं समस्थानिक जिनके परमाणु क्रमांक तो समान होते हैं, atomic number will be same, but if talk about किसके बारे में, जो द्रव्यमान संख्या है, जो परमाणु भार है, जो एटॉमिक मास है, विल बी डिफरेंट, ओके, वो अलग अलग होंगे। इसके बाद जो बात आती है, रासायनिक दृष्टि से असमान तत्वों को एक साथ रखा गया है। रासायनिक दृष्टि से जो असमान तत्व थे एक साथ रखा गया है, वहीं अलग अलग रखा गया है अगर हम रासायनिक दृष्टि से जो असमान है। अब भाई जब असमान है तो उन्हें हम एक साथ कैसे रखेंगे? लेकिन ये काम मेंडलीफ ने किया था, लेकिन जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें हमने उन्हें उन्हें अलग अलग कैटेगराइज किया। सभी संक्रमण तत्व एक ही वर्ग में, इसे ट्रांजिशन एलिमेंट्स बोलते हैं। यहाँ से कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो जब हम इसे पढ़ा देंगे तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो संक्रमण तत्व एक ही वर्ग आठ में है, जबकि संक्रमण तत्व जो है वो तीन से बारह के बीच में आपको देखने को मिलेंगे। फिर बात आती है उत्कृष्ट गैसों की, इस सारणी के बनने तक खोज ही नहीं हो पाई थी। अगर हम उत्कृष्ट गैसों की बात करें और उत्कृष्ट जो गैसेस हैं, नोबल गैसेस की अगर हम बात करते हैं, बहुत पूछा जाता है, तो तब तक खोज नहीं हुई थी जब मेंडलीफ ने दिया था। लेकिन जब आधुनिक आवर्त की बात करते हैं तो इन्हें वर्ग संख्या अठारह में स्थान दिया गया है। सात नंबर बिंदु में क्या कहते हैं कि कुछ उच्च द्रव्यमान वाले तत्वों को उन तत्वों से पहले स्थान दिया गया जिनका परमाणु द्रव्यमान कम है। वही इसमें कहते हैं कि वर्गीकरण का आधार परमाणु क्रमांक है, इसीलिए इसमें प्रतिलोम क्रम का दोष नहीं है। सीधा सा है, हमने आधार ही परमाणु क्रमांक को मान लिया तो कोई समस्या ही नहीं है। ठीक है, ये चीज़ जो है वो निकल करके सामने आ गई। फिर भाई बात आती है आवर्त सारणी। अब देखिए वही चीज़ है जो मैं आपको अभी भी समझा करके आया हूँ, एक बार फिर से यहाँ पर समझ लेते हैं। पॉइंट वाइज इन्होंने बताया हुआ है। पहले पहले बिंदु में कहते हैं कि अगर हम पीरियोडिक टेबल यानी आवर्त सारणी की बात करें तो क्या है, तो कहते हैं कि रासायनिक तत्वों को उनके संगत विशेषताओं के साथ एक सारणी के रूप में दर्शाने की एक व्यवस्था ही आवर्त सारणी है। अभी भी बोला ना मैंने कि रासायनिक और भौतिक गुण के हिसाब से उन्हें हम कैसे एक टेबल में रखेंगे, एक जगह कैसे रखेंगे, ठीक है, उसी को, उसी चीज़ को जो हम टेबल के फॉर्म में दिखा रहे होते हैं, शो करा रहे होते हैं, वही व्यवस्था क्या कहलाती है, वो आवर्त सारणी कहलाती है। एक सेकंड पॉइंट में क्या, क्या कहते हैं ये, आवर्त सारणी में रासायनिक तत्व परमाणु क्रमांक के बढ़ते क्रम में सजाए गए हैं तथा आवर्त यानी कि पीरियडिक प्राथमिक समूह द्वितीयक समूह में वर्गीकृत किया गया है। अब ये बात बहुत अच्छे से याद रखिएगा, सवाल कैसे पूछता है, कहेगा कि आधुनिक आवर्त सारणी में जब भी हम एलिमेंट्स की बात करते हैं या केमिकल एलिमेंट्स की बात करते हैं तो आखिर उन्हें हमने कैसे रखा है, तो बोलेगा परमाणु द्रव्यमान के हिसाब से बढ़ते हुए क्रम में, फिर लिखेगा परमाणु द्रव्यमान के हिसाब से घटते हुए क्रम, क्रम में, फिर लिखेगा परमाणु क्रमांक के बढ़ते क्रम में, फिर लिखेगा परमाणु क्रमांक के घटते क्रम में। तो आपका आंसर क्या होगा, परमाणु क्रमांक के बढ़ते क्रम में इसे हम रखे हैं। वर्तमान आवर्त सारणी में कुल कितने तत्व हैं, वन वन एट। सबसे पहले रूसी रसायन शास्त्री मेंडलीफ ने सन 1869 में आधुनिक आवर्त, माफी चाहेंगे आवर्त नियम दिया था, आधुनिक आवर्त नहीं, 1869। जो अभी मैं मेंडलीफ के बारे में बात कर रहा था ना, मेंडलीफ की आवर्त सारणी और उसके जो विशेषताएं थीं, वो सबसे पहले रूस के थे ये मेंडलीफ महोदय, रसायन शास्त्री थे और 1869 में इन्होंने ये बात बताई थी। फिर अल्फ्रेड वर्नर ने आवर्त सारणी का वर्तमान स्वरूप निर्मित किया है।
वो भी नाम याद रखिएगा, जो वर्तमान स्वरूप है वह किसके द्वारा दिया गया। कहते हैं गिल चौवेरी ने आवर्त सारणी का नया रूप पेश किया जो तत्व के इलेक्ट्रॉन संरचना पर आधारित है। अब परमाणु क्रमांक का पूछता है तो अलग है, परमाणु द्रव्यमान वाली बात मेंडलीफ की बात आ गई। आपसे अगर इलेक्ट्रॉन संरचना के आधार पर पूछ लेता है कि भाई आवर्त सारणी किसने दिया या किसने बनाया, तो उसमें नाम गिल चौवेरी करके है, उनका नाम आपको देखने को मिलेगा। आशा उम्मीद है कि यहाँ तक चीज़ें आपने बहुत ही अच्छी तरीके से समझी हैं। बात आती है कि अगर हम समूह और आवर्त के बारे में बात करते हैं कि आखिर समूह क्या है, आखिर आवर्त क्या है, तो समूह और आवर्त जो भी हैं उनको लेकर के हम यहाँ पर देख लेते हैं भाई। चलिए आज इसको यहाँ पर कंप्लीट कर देते हैं, आगे की जो भी चीज़ें बचेंगी वो हम आपका आपको पढ़ाते जाएंगे, हम आपको बताते जाएंगे। तो समूह और आवर्त, क्योंकि अब इसमें ज़्यादा भी पॉइंट्स नहीं बचे हैं, इसके आगे का जो लेक्चर होगा वो आपको मिलेगा। तो समूह एवं आवर्त तत्वों के परमाणु भार के वृद्धि क्रम में क्रमबद्ध करने पर क्षैतिज कतारें प्राप्त होती हैं। क्षैतिज मतलब आप समझ गए, एक ऊर्ध्वाधर होता है ऐसे ऐसे खड़ा खड़ा, क्षैतिज मतलब ऐसे गिरी गिरी जो गिरी हुई लाइनें होती हैं, ठीक है। इन्हें हम हॉरिजॉन्टल लाइंस बोल देते हैं, ये आपकी वर्टिकल लाइंस होती हैं, ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। फिर बात आती है कि आखिर भाई परमाणु भार की बात होगी। आवर्त नियमानुसार तत्वों को परमाणु भार के वृद्धि क्रम में क्षैतिज कतारों में सजाने पर यहाँ पर समान गुण वाले एक ही तत्व ऊर्ध्वाधर कॉलम में उपस्थित रहते हैं और इसे वर्ग कहते हैं। सीधा सा पूछा जाता है कि अगर हम बात करें क्षैतिज कतारों को लेकर के, जो हॉरिजॉन्टल लाइंस हमें देखने को मिलती हैं उन्हें क्या बोलते हैं, ठीक है। या अगर हम क्षैतिज कतारों में सजा रहे हैं ऊर्ध्वाधर कॉलम में, उन्हें अगर हम लंबवत यानी वर्टिकल कॉलम्स में किन्हीं भी तत्वों को रख रहे हैं, मतलब कुछ इस तरीके से दोस्त ऐसे ऐसे कर दिया और इनको अगर हम ऐसे ऐसे लाइनों में यहाँ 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 रख रहे हैं, तो आखिर इसे छींक आ गई थी, माफ़ी चाहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर जो चीज़ें देखने को आपको मिलेंगी, आखिर इन्हें हम क्या कहते हैं, तो ये क्या होते हैं, आपके वर्ग होते हैं। आपका इन्हें हम ग्रुप कह देते हैं, इन्हें हम वर्ग कह देते हैं। तो कॉलम को याद रखिएगा, वो ग्रुप या वर्ग से रिलेट करते हैं। कहते हैं आवर्त सारणी की ऊर्ध्व कतारों को समूह या वर्ग कहा जाता है। देखिएगा ऊर्ध्व कतार को हम समूह या वर्ग बोलते हैं। फिर कहते हैं कि वर्गीकरण की दृष्टि से समूहों को कम महत्वपूर्ण माना जाता है। चलिए ठीक है, उसमें कोई इतना महत्वपूर्ण नहीं है। कुछ तत्वों में, इस पॉइंट को हम पढ़ रहे हैं, कुछ तत्वों में तत्व समान गुण दर्शाते हैं। इन समूहों के नाम क्षारीय तत्व, क्षारीय पार्थिव तत्व है, हेलोजन है, नेक्टोजन करके लिखा हुआ है, चलकोजन करके लिखा है, और अक्रिय गैसें जिन्हें हम इनर्ट गैसेस कहते हैं। ये सारी चीज़ें जो है वो क्या मिलेंगी, समान गुण वाली मिलेंगी, जिनको हमने अलग अलग समूहों में बांट रखा है।
आपसे कहते हैं कि आवर्त सारणी के क्षैतिज कतारों को आवर्त कहते हैं। आप देखिएगा तो वर्ग क्या होता है, आवर्त क्या होता है, क्वेश्चन यही है। डीएलएड में पूछा भी गया था कि आखिर आप वर्ग किससे कहते हो और महाराज आप आवर्त किससे कहते हो, ठीक है। तो वर्ग क्या हो गया, जब हम कॉलम्स की बात करते हैं जो ऐसे खड़े खड़े होते हैं, ठीक है, जो खड़े खड़े ऐसे मिलेंगे, और जब हम आवर्त की बात करते हैं तो ये जो क्षैतिज कतारें होती है ना हॉरिजॉन्टल प्रकार की, ये आवर्त कहलाती हैं, पीरियड्स कहलाते हैं, ठीक है, या पीरियोडिक टेबल जैसे आवर्त सारणी बोल देते हो आप। हालांकि तत्वों के वर्गीकरण में समूह अधिक महत्वपूर्ण होते हैं। समूह का मतलब क्या होता है, वर्ग होता है। दोस्त एक एक चीज़ों को याद करते चलिए, यहीं से सवाल बनता है। अगर मैंने कॉलम बोला तो कॉलम को हम समूह भी कह रहे हैं, इसको हम वर्ग भी कह रहे हैं, इसको हम आपकी ऊर्ध्वरेखा भी कह रहे हैं, इसको हम आपका जो परपेंडिकुलर, इसको हम लोग लंबवत रेखा भी बोल रहे हैं, ठीक है। वहीं अगर हम आवर्त की बात करते हैं तो आवर्त आपका क्षैतिज रेखाएं होती हैं, पड़ी रेखाएं होती हैं, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं आपसे, ये कहते हैं कि आवर्त कहते हैं, हालांकि तत्वों के वर्गीकरण में समूह अधिक महत्वपूर्ण माने जाते हैं। फिर आवर्त सारणी में कई स्थल होते हैं जहां आवर्त का महत्व अधिक हो जाता है। आगे कहते हैं उदाहरण के रूप में डी ब्लॉक है कि संक्रमण धातु एफ ब्लॉक, मतलब इन्होंने ये कहा है कि ज़्यादातर हम समूह या फिर कॉलम के हिसाब से या फिर वर्ग के हिसाब से हमने आवर्त सारणी में तत्वों को रखा हुआ है, लेकिन कहीं-कहीं महत्व ज़्यादा हो जाता है जब हम क्षैतिज जो हम कैटेगराइजेशन करते हैं या वर्गीकरण करते हैं, यानी कि आवर्तों के हिसाब से उन्हें हम महत्व, महत्ता देते हैं। और वो कहाँ पे होता है, तो वो डी ब्लॉक एलिमेंट्स में होता है और एफ ब्लॉक में होता है। जैसे एक बड़ी सी बिल्डिंग है, है नहीं, तो अलग-अलग प्रकार के आपके क्या होते हैं, ब्लॉक्स बने होते हैं कि भाई ये ए बी ब्लॉक है, सी ब्लॉक है, डी ब्लॉक है, इसमें ये महोदय रहते हैं, इसमें महोदया रहती हैं, ठीक है। उसी के हिसाब से तत्वों को भी यहाँ पर कैटेगराइज किया गया है आवर्त सारणी में। कुछ आधुनिक आवर्त सारणी की विशेषताओं के बारे में अगर यहाँ पर हम बात करें तो उसमें आपको 18 ग्रुप मिलेंगे, ठीक है, और 7 आवर्त मिलेंगे। तो यहाँ पर आपसे एक क्वेश्चन है मेरा, देखते हैं जो बच्चे यहाँ इस वीडियो तक लास्ट तक पहुँचे होंगे वो आंसर ज़रूर देंगे, और जो भागम भागी कर रहे हैं, कहते हैं सच बहुत कड़वा होता है दोस्त, अगर आप भागम भागी कर रहे हैं तो एक सीट कदापि नहीं है आपके लिए, ये बात भी याद रखिएगा, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे बच्चे बैठे हैं जो लगे हुए हैं, ऐसे में मेहनत में जुट गए हैं वो यूपी टेट के बाद कि अब हमें एक सीट लेनी ही लेनी है, और जो इंतज़ार कर रहा है कि जब आएगा नोटिफिकेशन तब पढ़ना शुरू करेंगे, तो वो ऑलरेडी वो सबसे पहले बाहर हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर आपको ये बताना है कमेंट सेक्शन में कि ये जो ग्रुप लिखा हुआ है इसके अन्य नाम और कौन-कौन से हैं, इसे आप और क्या-क्या कह सकते हो, कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अठारह आवर्त, अठारह ग्रुप हैं, सात आवर्त हैं, तत्व के गुणों का आवर्ती परिवर्तन। तो यहाँ पर कुछ हल्की धातुओं में भी, अच्छा इसमें क्या बोला है भाई कि किस तरीके से इन्होंने कहा वर्ग के सभी तत्वों के परमाणुओं के जो बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है वो समान होती है। हम आपको इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन निकालना भी सिखाए हैं बीच में कि किसी भी तत्व से तत्व के परमाणु क्रमांक, परमाणु भार से कैसे आप फाइंड आउट कर सकते हैं। प्रीवियस Videos को आप जरूर देखिएगा, एकदम स्टार्टिंग से हम पढ़ाना शुरू किए हैं, ठीक है। हल्की धातुओं की बात करें तो हल्की धातुओं में कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ से देखने को मिलेंगी, उन्हें भी हम लेकर के बात करेंगे जब हम एमसीक्यूज आपका कराएंगे। भारी धातुएं और संक्रमण धातुएं क्या होती हैं, जैसे वर्ग की अगर हम बात करें तो कहाँ कहाँ जब हम बात करते हैं तीन चार पाँच करके दिया हुआ है दस ग्यारह बारह तक, तो इसमें आपको भारी धातुएं संक्रमण धातुएं मिलेंगी। ट्रांजिशन मेटल्स को लेकर के बात करें, अधातुएं कहाँ कहाँ पे हैं तो किस वर्ग में है वो बताया हुआ है। खंड या ब्लॉक, हम आपको बता दें यहाँ पर हम आपको एस पी डी एफ में कैसे तत्वों का हम जो है एक वर्गीकरण करते हैं, ठीक है। One S one, one S two, जब इस तरीके से बात करें तो कैटेगराइजेशन कैसे होता है एस पी डी एफ में, उसमें भी बात करेंगे। और के, के एल एम एन इसमें भी होता है, उसमें भी हम आपको लेकर के बात करेंगे कि एस में कितने आ सकते हैं, पी में कितने आ सकते हैं, डी में क्या होता है, एफ में क्या होता है। तो इसको जब हम लाइव क्लासेस में आएंगे तो इनको हम वहाँ पर आपसे ज़रूर इनके संदर्भ में बात करेंगे, क्वेश्चंस को लेकर के बात करेंगे। तो इसमें भी इन्होंने बताया हुआ है। फिर कहते हैं आपसे कि आखिर भाई ये क्या है, जब हम बात करते हैं आपके संक्रमण तत्व, अच्छा ठीक है ये हो गया। फिर प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधि तत्व के बारे में बोला है, तो हम आपको बता दें कि एस ब्लॉक और पी ब्लॉक के जो भी एलिमेंट्स होते हैं उन्हें हम एक रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट या टिपिकल एलिमेंट या नॉर्मल एलिमेंट के रूप में कंसीडर करते हैं। डी ब्लॉक के जितने भी तत्व होंगे, सीधे सीधे सवाल पूछा जाता है, डी ब्लॉक के तत्व जितने होंगे उन्हें हम ट्रांजिशन एलिमेंट या ट्रांजिशनल प्रकार के एलिमेंट्स कह देते हैं। ओके, फिर बात आती है आंतरिक संक्रमण तत्व, तो एफ ब्लॉक के तत्व इन्हें विरल मृदा तत्व भी कहते हैं। आंतरिक संक्रमण तत्व आपसे पूछता है कि कहाँ से संबद्ध है, रिलेट करते हैं, तो वो एफ ब्लॉक से रिलेट करेंगे। आवर्तों की बात की की गई है यहाँ पे, कहते हैं प्रथम आवर्त केवल दो तत्व, सबसे छोटा आवर्त है, दूसरे तीसरे आवर्त में आठ आठ तत्व हैं, इन्हें लघु आवर्त कहते हैं। और दीर्घ आवर्त जो है वो आपके चौथे और पांचवें होते हैं आवर्त, जिसमें आपको अठारह अठारह तत्व मिलेंगे। कुछ समझ में आ रहा है? तो दीर्घ आवर्त क्वेश्चन कैसे फॉर्म होता है, दीर्घ आवर्त किसे कहते हैं, लघु आवर्त क्या है, सबसे छोटा आवर्त क्या है, ठीक है। तो और यहाँ पर सातवां आवर्त जो है वो अपूर्ण है। तो ये चीज़ें थी, इसके आगे की जो भी चीज़ें हैं उनको लेकर के हम आपसे जल्दी ही बात करेंगे, उनके जो भी विषय में जो भी आपके टॉपिक्स ऐसे में अभी इसमें बचे हुए हैं उनको लेकर के हम जल्दी ही मिलेंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। हमने जो सवाल पूछा है उसका आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और पढ़ते रहिए। आज हम शाम को फिर से एक मैराथन क्लास में आपसे प्रीवियस पेपर को लेकर के सॉल्व करेंगे, मिलेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। टेलीग्राम चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी से ज़रूर जुड़े रहिए। Thank you.